HELLO ALL, कैसे हो आप सब। तो आज की रीडिंग जो है हमारी रहने वाली है, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि क्या आपके पार्टनर आपके लिए तरसते और तड़पते हैं, ठीक है। यही हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं। देखो बहुत सारे लोग हैं नो कांटेक्ट है, ठीक है, या जब भी आपकी बात नहीं होती है तो क्या उनके सिचुएशंस रहती हैं, तो यही हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं। ओके, तो ये है हमारा कैंडल और इसी कैंडल से हम आ, करेंगे अपने रीडिंग को स्टार्ट, ठीक है। सो बता दूं कि जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, बहुत सारे लोगों की एनर्जीज को पिक करके मैं आपकी रीडिंग कर रही हूँ। सो वैसे ही लीजिएगा आप सब, ठीक है। आपसा है कि आप सब जो है मेरी बातों को बहुत भली भांति समझ रहे हैं और सपोर्ट ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप लोग सपोर्ट नहीं करते हो तो मैं भी थोड़ा मतलब कि मेरा भी मन हो जाता है कि मैं रीडिंग ना करूँ, छोड़ दूँ। फिर सोचती हूँ कि नहीं छोड़ो, जाने दो। जितने लोग मेरे फैंस हैं, बहुत सारे लोग हैं दुनिया में इस जो कि कहते हैं कि नहीं रूही जी कुछ भी हो जाए, नहीं मैम कुछ भी हो जाए, दीदी नहीं आपको नहीं छोड़ना है, तो उसी से मुझे मोटिवेशन मिलता है, इसलिए मैं रीडिंग जो है कंटिन्यू करती रहती हूँ। और आपको पता है कि दिन में लगभग चार पांच रीडिंग तो आ ही जाती है, है ना, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ एकदम से कनेक्ट रहना हमेशा। सो, ये है। और देखते हैं आज की इस रीडिंग में, चलो स्टार्ट करते हैं आज की ये रीडिंग, candle wax reading. आप लोग शेयर ज़रूर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ। अच्छा लगता है जब दूसरों की हेल्प हो, मुझे तो बहुत खुशी होती है अगर मैं किसी की हेल्प करती हूँ तो, ठीक है, जिसको हेल्प की ज़रूरत होती है और मैं उस टाइम अवेलेबल होती हूँ। सो, हर किसी को कम से कम दिन में एक आदमी की हेल्प करनी चाहिए। चलो मैंने कैंडल जला ली है और करते हैं स्टार्ट रीडिंग को। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, आपके जो पार्टनर हैं आ, आपके लिए तरसते और तड़पते हैं या नहीं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यही है किनारा मेरा, यही है सहारा मेरा। अच्छा, आपके पार्टनर का मैं एक देख रही हूँ कि कुछ पैसे मुझे नज़र आ रहे हैं, कुछ पैसे जैसे कि आ, है ना, कुछ पैसे से रिलेटेड कुछ ऐसा दिख रहा है कि या तो आप दोनों एक दूसरे के साथ काम करते हो, एक दूसरे के साथ जॉब में हो, या ऐसा है कि आप काफ़ी हेल्प करते हो फाइनेंशियली अपने पार्टनर की, और आपके पार्टनर थोड़ा सा फाइनेंस को लेकर के थोड़ा टेंशन में रहते हैं, कंजूस हैं आपके पार्टनर, नो डाउट। <laughs> उतना ज़्यादा खर्चीले मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं आपके पार्टनर, क्योंकि इनकी फाइनेंशियली थोड़ा सा अभी प्रॉब्लम चल रही है। आपकी भी लाइफ में है, बट आप हेल्प कर देते हो जब भी आपकी इनसे बातें होती हैं, या जितनी आप हेल्प कर सकते हो उतनी हेल्प करते हो इस पर्सन की। कुछ लोग आ, कुछ लोगों का ऐसा दिख रहा है जैसे कि डाइवोर्स हो चुका है आपका। कुछ लोग सिंगल हैं, अनमैरिड जो है वो एकदम से उनके लिए है ये रीडिंग, ठीक है, लेकिन जो मैरिड है उनके लिए भी मैं बता दूं तो डाइवोर्स का कुछ मुझे नज़र आ रहा है, ऐसा कुछ लीगल मैटर आपका चल रहा है आपके पार्टनर के साथ, आपके हस्बैंड या वाइफ के साथ, और आप अपने पार्टनर से शादी करना चाहते हो, कुछ इस तरीके की एनर्जी नज़र आ रही है क्लियरली। आप दोनों अभी सेपरेट हो, ठीक है, दोनों में कोई किसी का कुछ कनेक्शन नहीं है, कोई अता पता नहीं है, दोनों के दोनों एकदम से आपके पार्टनर तो आपके बारे में मतलब कि आपको लगता है कि ये जानने की कोशिश ही नहीं करता मेरा पार्टनर, समझने की कोशिश ही नहीं करता, आपको ऐसा लगता है। और आप यही सोचते हो अपने पार्टनर के लिए स्पेशली कि मुझे उससे उम्मीद कम रखनी चाहिए, और आप यही सोच करके, है ना, यही सोच करके अभी अपनी सिचुएशन में अपने आप को जो है ना आगे नहीं बढ़ा पा रहे हो, अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे आप एकदम से रुके हुए से दिख रहे हो, एकदम से रुकी रुकी सी ज़िंदगी हो चुकी है आपकी, ऐसे मुझे दिखती है, ऐसा एहसास हो रहा है मुझे आपके लिए, ठीक है। और मुझे ये भी एहसास होता है आपके लिए कि कई हद तक आपको अपने पार्टनर के ऊपर शक है, डाउट का मुझे नज़र आ रहा है कि इनके ऊपर ब्लैक मैजिक हुआ है, ठीक है, आपको लगता है इनके ऊपर, क्योंकि पहले ये ऐसे नहीं थे और ये अब अचानक से ऐसे क्यों हो गए, अचानक से इतना चेंज कैसे आ सकता है, है ना। तो आप कहीं ना कहीं आपके माइंड में है कि इस पर्सन के ऊपर कहीं ना कहीं ब्लैक मैजिक ज़रूर हुआ है, जिसकी वजह से जो आपके पार्टनर हैं आपसे इस तरीके से कटे कटे से रहते हैं। पहले इतना ज़्यादा जो एकदम से बेचैन रहते थे, वो अब बेचैनी क्यों नहीं दिखाई देती है। कहीं हद तक आप यही समझते हो कि आपके पार्टनर जो हैं, ठीक है, ये ब्लैक मैजिक इनके ऊपर हुआ है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कोई तीसरा पर्सन है आपको लगता है, ठीक है। लेकिन क्या है कि आपके जो पार्टनर हैं, इनका मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी पेशेंस के साथ है, ठीक है, काफ़ी पेशेंस के साथ, एकदम अपने आप को होता है ना कि एक लाइन क्रिएट कर लेना, अपने लक्ष्मण रेखा खींच लेना कि मुझे इस लक्ष्मण रेखा के पार नहीं जानी है, वैसे ही यहाँ पे देख लो हो रहा है, नहीं जा रहे हैं आपके पार्टनर एकदम से नहीं, अपने अपने चीज़ों को जो है ना, अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को, जो भी सिचुएशंस आ जाए, ठीक है, ये पर्सन को नहीं तोड़ना है उस चीज़ को। आपके पार्टनर तो आपका मुझे वेट करते हुए नज़र आ रहे हैं, काफ़ी कंफ्यूज भी हैं, काफ़ी कंफ्यूज हैं और आपका ही वेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। मुझे एनर्जी के साथ यही पे नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर एक तरीके से जो होता है ना कि एक न्यू जर्नी पे स्टार्ट तो मतलब कि जाना तो चाहते हैं, लेकिन ये शुरुआत आपकी तरफ से चाहते हैं। काफ़ी लंबे टाइम से इंतज़ार चल रहा है, काफ़ी लंबे टाइम से आपके पार्टनर आपका टाइम मतलब कि आपका जो लव का वेट है ना, ये लंबे टाइम से कर रहे हैं और ये पर्सन बस उदास रहते हैं थोड़ा सा, है ना, थोड़ा सा कभी-कभी इनको मेंटली डिप्रेशन हो जाता है। ये पर्सन को ऐसा लगता है कि अपने रिलेशनशिप के लिए अगर मैं आ, कहते हैं ना कि एक रिस्क लेना है ना, तो रिस्क लेता हूँ तो पता नहीं क्या होगा, रिस्क लेने से ही कुछ होगा। कई हद तक आपके पार्टनर कभी-कभी ये भी सोच लेते हैं कि वो मूव ऑन कर गई होगी, कर गया होगा। सो मुझे भी मूव ऑन कर जाना चाहिए और अपनी लाइफ में चीज़ों को समझना चाहिए और उसी के अनुसार से अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। ये पर्सन ने कई बार आपने कुछ जो गिफ्ट्स दिए हैं या फिर कुछ ऐसे चीज़ें दी हैं जिसको कि ये पर्सन टच करके उस उस एहसास को वो फील करते हैं, ठीक है, उस एहसास को वो फील करते हैं जिस तरीके से आपने उस पर्सन को दिया है, ठीक है, बड़े ही प्यार से आपने जो वो गिफ्ट दिया है उनके लिए वो वो गिफ्ट लकी भी है और उस गिफ्ट को इस पर्सन ने अभी तक संभाल के भी रखा है। कभी-कभी तो ये पर्सन का दिखता है जैसे कि अपने साथ वो गिफ्ट लेकर के वो सोते भी हैं, ठीक है, जब भी अकेले होते हैं तब ये सोते भी हैं उस गिफ्ट्स के साथ, जो भी आपने गिफ्ट दिया है जो कि बहुत ही यादगार है, बहुत ही एकदम होता है ना कि स्पेशल गिफ्ट <laughs> तो ये मुझे इनका नज़र आ रहा है। आप चाहते हो, ठीक है, आपकी मैं यहाँ पे देख रही हूँ फीलिंग कि अभी नो कांटेक्ट में है, तो आप चाहते हो कि ये पर्सन वापस आ जाए और सारी चीज़ें जो है ना सच सच बोले, सच सच बताए। आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये पर्सन की लाइफ में जो भी चल रहा है ये मुझसे बताएगा या बताएगी। आप अपने इंट्यूशंस, आपकी इंट्यूशंस आपको बता रही हैं, कुछ हद तक आपको गाइडेंस तो मिल ही रही है आपकी इंट्यूशन से, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप नहीं समझ पा रहे हो, अभी अभी आपको यकीन नहीं हो रहा है। आप यही सोच रहे हो कि अगर मैं इस रिलेशनशिप में और मेरा पार्टनर अगर इस रिलेशनशिप में दोनों इक्वल गिव एंड टेक करें तो ये रिलेशनशिप काफ़ी काफ़ी कहते हैं ना कि फ्रूटफुल होगा, ठीक है। आपके पार्टनर की वही एनर्जी को मैं देखूं तो आपके पर्सन काफ़ी दुनिया से या फिर अन्य लोगों से डिस्कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। इनको दूसरों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, बहुत कम बातें करते हैं, बहुत कम, स्पेशल, ठीक है, बहुत कम किसी से बातें करना पसंद है इनको, ज़्यादा बकबक करना इनको पसंद नहीं है, ज़्यादा नहीं बात करते ये पर्सन। एक अपने आ, कहते हैं ना फीलिंग्स को हाइड करना इस पर्सन का नेचर है।
ये पर्सन का नेचर मुझे नज़र आ रहा है। आपके पार्टनर काफ़ी यंग भी होंगे और थोड़ा सा आप जो है यहाँ पे थोड़ा सा मुझे रूड देखते दिख रहे हो, थोड़ा सा रूड, ज़्यादा नहीं, रूड नेचर थोड़ा सा मुझे नज़र आ रहा है आपका। आपके जो पार्टनर हैं आपके इसी रूड नेचर की वजह से थोड़ा बहुत डिस्टर्ब भी नज़र आ रहा है, क्योंकि इनको लगता है कि कभी-कभी आप ज़्यादा दबाव बना देते हो। ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है पर्सन, और जब भी इनके साथ कोई ऐसे बिहेव करता है तो इनको आपकी याद आ जाती है और इनको लगता है कि अरे ये तो वही है। <laughs> आपको बार-बार ऑनलाइन चेक करते रहते हैं, आप कब ऑनलाइन आ रहे हो, कितनी देर के लिए आ रहे हो, कब ऑनलाइन हो। अगर आप सोशल मीडिया यूज़ करते हो तो आपको हमेशा आपके पार्टनर चेक करते रहते हैं, आप भी चेक करते हो हमेशा, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे क्या है कि ये पर्सन जो है, ये पर्सन इतना ज़्यादा मैं देख पा रही हूँ कि उतना ज़्यादा भी इनकी ज़िंदगी ख़राब नहीं है, या फिर उतना भी ज़्यादा आपको लेकर के ये टेंशन में नहीं है अभी फ़िलहाल, जो है सो मैं रियल बता रही हूँ, ठीक है। फ़िलहाल मुझे ये पर्सन उतना ज़्यादा आपको आ, उतना ये अपने आप को मैच्योर कर चुके हैं या कहें तो स्ट्रांग बना चुके हैं इमोशनली, मेंटली, कि ये पर्सन को और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस इंतज़ार है ना। तरसना तड़पना तो नहीं देख पा रही हूँ मैं, बस ये है कि हाँ इस पर्सन के अंदर पेशेंस काफ़ी है, पेशेंस बना के रखा है इस पर्सन ने, अपने आप को एकदम से स्ट्रांग बना लिया है इस पर्सन ने। बात करना चाहते हैं, पेशेंस बनाया है इस पर्सन ने, लेकिन बात भी करना चाहते हैं आपके साथ। इनकी एनर्जी ऐसी है कि इंटरेस्टेड हैं आपसे बात करने में और जल्दी से जल्दी बात करना चाहते हैं, खुल के बात करना चाहते हैं। मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ। और ओके, देखो, बातें तो करना चाहते हैं, खुल के बातें करना चाहते हैं, टेबल टॉक करना चाहते हैं। यहाँ पे ये दिख रहा है, ये आपके लिए तरस तरसते और तड़पते नहीं हैं, ठीक है। मिस बहुत करते हैं, मिस बहुत ज़्यादा करते हैं और दिल से करते हैं। जब भी मिस करते हैं आपको बेचैनी होती होगी, मन नहीं लगता होगा कहीं भी, एकदम से उदासी छा जाती होगी आपको। तो ये सिंबल्स हैं कि आपके पार्टनर आपको याद कर रहे हैं, ठीक है। और मेंटली आप स्ट्रांग होने की कोशिश करते हो, इधर उधर काम करने की कोशिश करते हो, अपनी फीलिंग्स को हाइड करने की कोशिश करते हो आप भी, लेकिन क्या होता है, नहीं हो पाता है आपसे भी, नहीं हो पाता है ना, नहीं हो पाएगा। आपकी जो एनर्जी है यहाँ पे यही बता रही है कि नहीं हो पाएगा आपसे भी, नहीं भाग पाओगे। कितना भागोगे, कितना खुद की फीलिंग्स के से भागोगे, नहीं भाग पाओगे ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर है आपकी एनर्जी के अनुसार से कि आपके जो पार्टनर हैं आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे वही है कि तरसते तड़पते नहीं है आपके लिए, ठीक। मुझे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है। सो चलो फिर करते हैं अब रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अच्छा लगता है मुझे आप लोग के साथ कनेक्ट होना। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.